इस क्वेश्चन को देखो, हमसे कह रहा है in the helium atom the number of electrons in L shell. अब न्यूक्लियस के चारों तरफ पहली शेल होती है के, उसके बाद एल, फिर उसके बाद एम, फिर उसके बाद एन, इस तरह से। अब आपको पता है हीलियम का होता है atomic formula two H E four, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये दो के दो इलेक्ट्रॉन किसके पास चले जाएंगे? के वाली शेल में। कौन सी वाली शेल में? के वाली शेल के अंदर चले जाएंगे। जब के वाली शेल के अंदर चले गए तो इलेक्ट्रॉन तो खत्म हो गए, दो इलेक्ट्रॉन थे, दो के दो भर दिया आपने, तो इसका मतलब एल शेल में इलेक्ट्रॉन कितना आ जाएंगे? ज़ीरो। तो यहाँ पर ज़ीरो कौन से ऑप्शन में है? ए ऑप्शन में। तो 14 का ए इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिएगा आगे चलते हैं। Thank you so much, channel को सपोर्ट करो।